कोई हो क्रुद्ध आया है, किसी को बुद्ध भाया है। कोई हो क्रुद्ध आया है, किसी को बुद्ध भाया है, किसी के शब्द हैं पैने, पंच भी शुद्ध लाया है। विलक्षण बाण तरकश में लिए हैं सद्य सेनाएं, बजेगा शंख शब्दों का यहाँ कवि युद्ध आया है, बजेगा शंख शब्दों का यहाँ कवि युद्ध आया है। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जय जिनेन्द्र, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का हिंदुस्तान के नंबर वन न्यूज चैनल में, जिसका नाम है Zee News. हमारे वो श्रोता जो हिंदी और उर्दू बहुत मन से सुनते हैं, वहां तक पहुंचने वाली इस आवाज को और जिस कार्यक्रम से ये आवाज पहुंच रही है, स्वागत करती हूं उसी कार्यक्रम में जिसका नाम है कवि युद्ध। मैं अनामिका जैन अंबर, क्रांति धरा मेरठ से आपके बीच हूं। कवि यहाँ पर उपस्थित हो चुके हैं, विषय आप तक पहुंचाती हूँ। चर्चा में है कि पाकिस्तान आतंकवाद से एक योद्धा की तरह लड़ रहा है। चर्चा में है कि पाकिस्तान आतंकवाद से एक योद्धा की तरह लड़ रहा है। ये ऐसा ही है जैसे हलाल करने के बाद बकरा कोई दया के मंत्र पढ़ रहा है। लगे हाथों सुने कि लगे हाथों हमारे रक्षा मंत्री ने भी कहा कि हम पड़ोसी होने का फर्ज निभा देंगे, आप अनुमति दें, हमारे सैनिक पाकिस्तान में आकर आतंक को जड़ से मिटा देंगे। आभार, बढ़िया सुन रहे हैं। उधर उधर बैंकॉक की गुफाओं में ध्यान लगाकर लौटे चिर कुंवारे ने, यानी के यानी के प्रिय श्री राहुल प्यारे ने एक बार फिर राफेल और धारा 370 को लेकर प्रधानमंत्री जी पर हमला बोल दिया है। इस पर माननीय प्रधानमंत्री जी ने जवाबी कार्यवाही करते हुए उसी राफेल को उनकी तरफ मोड़ दिया है और कहा और कहा कि धारा 370 को पुनः लागू करवाएंगे। ये क्या ये कहकर वो चुनाव लड़ पाएंगे? इस बयान पर बौखलाए अकुचाए राहुल बाबा ने गाड़ी चीन की ओर मोड़ दी है, राफेल और 370 से भी लंबी छोड़ दी है। बोले बोले कि बोले मोदी और जिनपिंग मिले हुए हैं, मोदी भारत को चीन के हाथों बेचना चाहते हैं, पता नहीं ऐसी सूचनाएं महाप्रभु कहां से लाते हैं, पता नहीं ऐसी सूचनाएं महाप्रभु कहां से लाते हैं। खैर, ये चुनावी अखाड़ा है, सब अपने अपने दाव खेलते हैं। आइए हम भी कवियों के साथ चुनाव चुनाव खेलते हैं। एक बार जोरदार तालियां हो। हमारे बीच यहाँ पर कवि उपस्थित हैं।
छोटा हूं तो क्या हुआ, कवि की पंक्तियां याद आती हैं कि छोटा हूं तो क्या हुआ, जैसे आंसू एक सागर जैसा स्वाद है मेरा, तू चक्कर तो देख। एक बार जोरदार तालियां हो deepak pareek जी राजस्थान की धरती से हमारे बीच।
राहुल जी की हालत क्या हो गई है, चार पंक्तियों में आपके बीच निवेदन करता हूं
हम्म, स्वागत है।
कि कमरिया मटकती देख देख कर कभी मन किया रेशमी रुमाल बन गए हैं।
वाह।
कमरिया मटकती देख देख कर कभी मन किया रेशमी रुमाल बन गए हैं।
हम्म,
चूरा चुनावी तरंगन में संग संग घुट कर रंग हरा पीला और लाल बन गए हैं।
हम्म,
तो पंडित बने हैं कभी टोपीधारी बन गए, गोरे गोरे गालों की गुलाल बन गए हैं।
हम्म, वाह।
तो पंडित बने हैं कभी टोपीधारी बन गए, गोरे गोरे गालों की गुलाल बन गए हैं। और बार बार नाम ले ले कर के रफाल का यूं राहुल जी खुद ही रफाल बन गए हैं। अच्छा, उन्होंने कहा 370 से पेट नहीं भरता, चांद और 370 से।
हम्म, हम्म, हम्म,
अच्छा, अलग-अलग लोगों का पेट अलग-अलग चीजों से भरता है, ये बात भी सही है।
बिल्कुल।
तो पेट भरता है फास्ट फूड से किसी का, यहाँ किसी का बाजार की दालों से भरता है जी।
हम्म, हाँ,
और मारवाड़ की मिठाई किसी को पसंद यहाँ, किसी का गरम मसालों से भरता है जी।
अच्छा है।
तो साले सरकार हो, साले सरकार हो तो दिल्ली दरबार हो तो, साले सरकार हो तो दिल्ली दरबार हो तो जीजा जी का पेट भी सालों से भरता है जी।
हाँ, अच्छा है।
और राहुल ने सच कहा 370 से नहीं, राहुल ने सच कहा धारा 300 से नहीं, पेट सचमुच घोटालों से भरता है जी।
<laughs>
अच्छा देखिए, राहुल जी के सामने जब जब भी आप चांद की बात करेंगे उन्हें गुस्सा आएगा और वो गुस्सा वाजिब है।
अच्छा, वाजिब भी है।
हम्म, मैं साबित करूंगा कि राहुल जी चांद से क्यों चिढ़ते हैं।
क्यों चिढ़ते हैं?
कि नाव फंसी हुई यहाँ मझधार दरिया में, पास नहीं किनारे नजर आ रहे हैं जी।
हम्म,
जिंदगी में कुछ नहीं बचा, लुट पिट गई मीत सब खारे ही नजर आ रहे हैं जी।
हाँ,
कुंवारे के सामने यूं चांद चांद कह रहे,
हाँ, अच्छा है। हाँ,
कुंवारे के सामने यूं चांद चांद कह रहे, उसे सब हत्यारे नजर आ रहे हैं जी।
अच्छा है। वाह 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 वाह
कुंवारे कुंवारे के सामने यूं चांद चांद कह रहे, उससे सब हत्यारे नजर आ रहे हैं जी।
वाह,
राहुल जी कह रहे हैं इसरो की बात छोड़ो, मुझे दिन में तारे नजर आ रहे हैं जी।
क्या बात है भाई, वाह वाह वाह।
वाह वाह दीपक जी कमाल, शानदार।
अच्छा, एक मुक्तक पढ़ देता हूँ जो चुनाव प्रचार में जाते हैं और क्या कहते हैं कि आदतें कर रही लाचार हमें कुर्सी दो, और अब हमारी बने सरकार हमें कुर्सी दो।
हम्म। अच्छा। है है हमें कुर्सी दो। हाँ।
भूख लगती है ख्यालात बदल जाते हैं। सुनना और अच्छी लगे तो तालियों का महोत्सव करना।
हाँ।
कि भूख लगती है ख्यालात बदल जाते हैं, बिल्ली चूहों से कहे यार हमें कुर्सी दो।
कुर्सी दो। बात नहीं दीपक जी कमाल। हमारी ये खुशकिस्मती है कि हमारे बीच यहाँ पर श्रोताओं में एक ऐसे शख्स विराजमान हैं जिन्हें हम बहुत प्रेम से, बहुत सम्मान से जानते हैं। क्रांति धरा मेरठ से हमारे बीच यहाँ पर बीजेपी अध्यक्ष श्री करुणेश नंदन गर्ग जी की उपस्थिति होती है। मेरा मन है कि एक बार जोरदार तालियां उनकी उपस्थिति के लिए हो। और और भी यहाँ पर जितने भी श्रोता हैं वो सब सम्मानीय श्रोता हैं, तो मेरा मन है कि एक बार इन सभी श्रोताओं के लिए भी एक बार जोरदार तालियां हो और कवि इन तालियों को आप तक पहुंचाएं। मैं अगले कवि को आमंत्रण देती हूँ मेरठ से श्री सौरभ जैन सुमन जी। एक बार जोरदार तालियां हो। सौरभ जी आपको भी
बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद। पुनः Zee News के उस चैनल से जहां विश्व भर में जिसके माध्यम से कविताएं जा रही हैं, उस पे आप लोगों से रूबरू हूं और जो विषय अनामिका ने दिया मैं वहां से आरंभ करता हूं, सुनिएगा।
स्वागत है। हम्म
ये भारत ही गांधी जी के सपनों वाला भारत है, उनके अपने नहीं सही पर अपनों वाला भारत है।
वाह। आ,
चाहत थी गांधी की विकसित और अखंडित भारत हो, विश्व पटल पर सबसे ज्यादा महिमा मंडित भारत हो।
हम्म
लगता है मोदी गांधी का सपना सच कर जाएंगे, कि लगता है मोदी गांधी का सपना सच कर जाएंगे।
हम्म
तिब्बत बांग्लादेश पाक पर ध्वज अपना फहराएंगे, तिब्बत बांग्लादेश पाक पे ध्वज अपना फहराएंगे, तिब्बत बांग्लादेश पाक पे ध्वज अपना फहराएंगे।
क्या बात है, वाह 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 वाह, बहुत बढ़िया। हम्म
किसी ने गांधी नाम लिया तो किसी ने वो कद काठी ली, किसी ने टोपी किसी ने चश्मा और किसी ने लाठी ली, किसी ने टोपी किसी ने चश्मा और किसी ने लाठी ली।
क्या बात है, वाह, अच्छा है,
जिसने लाठी थामी थी वो सिंहासन पर बैठा है, कि जिसने लाठी थामी है।
वाह।
हम लोगों का शौर्य है कि आज एक ऐसा राजा हम लोगों को मिला जिसने पूरे विश्व को बताया कि राजा होता क्या है।
हम्म
तब मैं पंक्तियां देता हूं, सुनना कि जिसने लाठी थामी थी वो सिंहासन पर बैठा है, मन की बातें करने वाला सबके मन पर बैठा है।
हम्म वाह।
स्वच्छ सुबह हो स्वच्छ शाम हो, कि स्वच्छ सुबह हो स्वच्छ शाम हो, स्वच्छ सुबह हो स्वच्छ शाम हो, स्वच्छ हो मन का हर मन का, योग का वो, योग का वो उपहार दिया जो रोग हरे हर एक तन का।
वाह, क्या बात है,
रोग योग का वो उपहार दिया, योग का वो उपहार दिया जो रोग हरे हर एक तन का।
अच्छा है, वाह।
एक हो भारत एक व्यवस्था थी उनके अरमानों में, धारा 370 का शव फूंक दिया शमशानों में, कि धारा 370 का शव फूंक दिया शमशानों में।
वाह,
भारत शक्तिशाली हो कुछ ऐसा खेल किया तुमने, कि भारत शक्तिशाली हो कुछ ऐसा खेल किया तुमने। सेना को फिर बाहुबली मारक राफेल दिया तुमने, सेना को फिर बाहुबली मारक राफेल दिया तुमने।
क्या बात है, हाँ,
इस उपलब्धि के पैरों में उनको छाला दिखता है।
वाह।
किनको दिखता है सब आप लोग जानते हैं। मैं तब बोलता हूं कि इस उपलब्धि के पैरों में, इस उपलब्धि के पैरों में उनको छाला दिखता है। जिनके मन काले हैं उनको दाल में काला दिखता है, कि जिनके मन काले हैं उन बहुत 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 धन्यवाद, बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत आभार।
<laughs> बहुत बढ़िया, क्या बात है,
पंक्तियां पढ़ता हूं, सुनिएगा।
हम्म,
कि बोला मोदी ने राहुल से गलत है तो तुम छटवा देना, 370 हटने के कानून को ही हटवा देना, कि 370 हटने के कानून को ही हटवा देना।
अच्छा है, वाह।
हो हिम्मत तो मत पत्रों में छापो और रण में द्वंद्व करो, या फिर इसको स्वीकार करो, ओछी हरकत को बंद करो।
वाह,
मतभेद, बहुत बहुत धन्यवाद, कि मतभेद तो हो सकते विपक्ष और सत्तारूढ़ सरकारों में, कि मतभेद तो हो सकते विपक्ष, मतभेद तो हो सकते विपक्ष और सत्तारूढ़ सरकारों में, लेकिन मर्यादा आवश्यक है सत्ता के गलियारों में, कि लेकिन मर्यादा आवश्यक है सत्ता के गलियारों में, लेकिन मर्यादा आवश्यक है सत्ता के।
बहुत बढ़िया भाई, वाह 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 वाह, बहुत बढ़िया,
और इस कविता का अंतिम बंद देना चाहता हूं, बात आप लोगों तक पहुंचे, बहुत बहुत धन्यवाद।
स्वागत है, वाह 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 वाह,
कि तुम नीचे से खुद ऊपर तक भी घोटालों में लिप्त रहे, टू जी, फोर जी, जीजा जी,
हम्म। <laughs>
सारे जी तो आप ही के पास हैं। तब मैं पंक्तियां पढ़ता हूं कि तुम नीचे से खुद ऊपर तक भी घोटालों में लिप्त रहे, पर्याय थे भ्रष्टाचार के, उन्नति पथ पर तुम संक्षिप्त रहे।
स्वागत है, हाँ,
कहते हैं सावन के अंधे को हरा हरा ही दिखता है, जो बिका हुआ हो कौड़ी में सोचे हर कोई बिकता है।
हाँ,
बैठा है जो सिंहासन पर, कि बैठा है जो सिंहासन पर, बैठा है जो सिंहासन पर, देश का चौकीदार है वो, कि बैठा है जो सिंहासन पर, देश का चौकीदार है वो। सच्चा है समर्पित है कुर्सी का एकमात्र हकदार है वो, सच्चा है समर्पित है कुर्सी का।
भाई वाह,
वंदे वंदे भारत माता की, भारत माता की। बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।
क्या बात है। कहीं जगदीश सारस्वत जी कहते हैं कि अपने मन का जो दास नहीं होता, अपने मन का जो दास नहीं होता, जग में उसका उपहास नहीं होता। मन को गहरा रंग सन्यासी, मन को गहरा रंग सन्यासी, कपड़े रंगना सन्यास नहीं होता, कपड़े रंगना सन्यास नहीं होता।
भाई वाह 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 वाह, बहुत
आइए देखते हैं और क्या सच्चाई है इस बात में। मैं आवाज़ देती हूँ, राजस्थान की धरती से हमारे बीच rajkumar badal जी की उपस्थिति होती है। आपकी तालियां आमंत्रण बने तो rajkumar badal जी अपनी बात कहें। एक बार जोरदार तालियां हो राजकुमार जी,
प्रणाम करता हूँ आप सभी को। चार पंक्तियों से अपनी बात शुरू करता हूँ।
स्वागत है।
मन में अगन और सांसों में तपन हो तो प्यार भरे मीठे मीठे छंद कौन गाएगा।
हम्म
गीली गीली पलकों में आंसुओं का खार हो तो अधरों पे मधुमकरंद कैसे आएगा।
हम्म
कवि युद्ध में कविता सुनने को आए हो जी, मौन हो के सुनना पसंद किसे आएगा।
हाँ अच्छा है,
घनघोर आहवा दात ताली ना मिले तो हमें भी सुनाने में आनंद कैसे आएगा।
क्या बात है।
मैं बहुत बहुत प्रणाम करता हूँ, मैं आपको बहुत अच्छे श्रोता, बहुत अच्छे श्रोता।
भाई वाह।
अनामिका जी, एक टॉपिक दिया गया था, राजनाथ सिंह जी ने इमरान खान साहब को फोन किया, अगर आतंकवाद तुम्हारे काबू में नहीं आ रहा हो तो हमें बोलो, हम भारत की सेना भेजते हैं।
हाँ हाँ ठीक है।
उन्होंने, वो बड़े नेता है, उन्होंने अपने अंदाज में कहा, मैं कवि हूं, मैं अपने अंदाज में कहना चाहता हूं, विचार उनकी मैं आप तक पहुंचा रहा हूं, सुन लीजिए आप।
हम्म स्वागत है।
पाकिस्तान का सदैव तर्क रहता होता कि यहां kashmir में, भारत में हमारा दीन खतरे में है।
हम्म
बात लीजिएगा आप। मजहब की तो एबीसीडी नहीं जानते हो, मजहब की तो एबीसीडी नहीं जानते हो, और कहते हो यहाँ दीन खतरे में है।
हाँ हाँ अच्छा है।
पायजामे में तुम्हारे नाड़ा ही नहीं है यार,
<laughs>
पायजामे में तुम्हारे नाड़ा ही नहीं है यार, ऐसे मत बोलो आस्तीन खतरे में है।
क्या बात है भाई, क्या शिल्प है।
कि केसर की क्यारियों को लाल कर दिया और केसर की क्यारियों को लाल कर दिया और अब बोलते हो ये जमीन खतरे में है।
हाँ हैं? अच्छा है,
कश्मीरी वादियों में खुशहाली आ गई है, दहशत गर्दों की नींद खतरे में है।
क्या बात है, बहुत बढ़िया भाई, वाह, जियो जियो राजकुमार जी, वाह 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 वाह,
कश्मीरी वादियों में खुशहाली आ गई है, दहशत गर्दों की नींद खतरे में है। बात आगे बढ़ाता हूं, आप जानते हैं, बुद्धिजीवी लोग, समझदार लोग, सब जानते हैं।
स्वागत है। हम्म
जनाब इमरान खान साहब का इतिहास भी जानते हैं।
हम्म
उन्नीस सौ बानवे में उन्होंने वर्ल्ड कप जीता था। आदमी कोई छोटा मोटा आदमी नहीं, विश्व विजेता तो रहा है, वो फील्ड अलग था, लेकिन तर्क मैं उसी पिच पर दूंगा जिस पिच पर उन्होंने नाम कमाया।
हाँ जी।
सुन लीजिएगा आप। राजनाथ जी कहते हैं उनसे, वर्ल्ड कप तो जनाब आपने उठा लिया था।
हाँ।
सुनना अनामिका जी, नहीं मेरा ये मानना है कि मैं जब जब भी आपका नाम लूंगा तो कम से कम वो सीन कटेगा नहीं।
मैं सुन ही रही हूँ।
सुनिएगा, वर्ल्ड कप सुनिएगा, वर्ल्ड कप तो जनाब आपने उठा लिया था, वजीर आजम वाला लोड भी उठाइए।
<laughs> स्वागत है। हाँ। क्या बात है भाई, वाह।
वर्ल्ड कप तो जनाब आपने उठा लिया था, वजीर आजम वाला लोड भी उठाइए।
हम्म।
इमरान मतलब भाग्यशाली कामयाब, इमरान मतलब भाग्यशाली कामयाब, अब आप थोड़ी कामयाबी भी जुटाइए।
हाँ। हम्म।
इमरान मतलब भाग्यशाली कामयाब, अब आप थोड़ी कामयाबी भी जुटाइए। दिल से आतंक का सफाया अगर चाहते हो, दिल से आतंक का सफाया अगर चाहते हो, घर में आतंकियों के कैंप ना लगाइए।
हाँ। हाँ।
भेड़िए तुम्हारे यहाँ काबू में नहीं है देखो, मूड हो तो भारत से शेर बुलवाइए। भेड़िए तुम्हारे यहाँ काबू में नहीं है बोलो, मूड हो तो भारत से शेर बुलवाइए।
क्या बात है, वाह भाई, वाह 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 वाह, कमाल।
क्रिकेट की जबान में मुंह जब खोलते हो बिना तोले बोलते हो, आपकी जबान वाइड बॉल या नो बॉल है।
हम्म।
बॉलर थे कभी कभी बैट भी घुमाते देखा, पर ये कीपिंग वाला अनफिट रोल है।
हाँ।
बॉल को पकड़ कर बम बम बोलते हो, बॉल को पकड़ कर बम बम बोलते हो, लगता है दिमागी संतुलन डामाडोल है।
हाँ।
370 हटी आधा मैच हो गया है, पीओ के लिया तो फिर एक लास्ट बॉल है।
क्या बात है,
370 हटी आधा मैच हो गया है, पीओ के लिया तो बस एक लास्ट बॉल है। बहुत बहुत प्रणाम, धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद।
बहुत बढ़िया, जिंदाबाद जिंदाबाद, शानदार, क्या बात है। एक बार और जोरदार तालियां हो। हाँ, आप बीच में कुछ कहिए।
मैं एक बात कहना चाहूंगा, मोदी जी ने चुनावों से पहले जनता के सामने आकर के एक बात उनसे पूछी थी। उन्होंने बोला कि कुछ नहीं दिया, कुछ नहीं दिया। एक बात मुझे उनका वो वक्तव्य याद आता है, उसमें उन्होंने कहा, पूछा जनता से, बोले भाइयों और बहनों, हम लोगों ने अयोध्या में 3 लाख दिए जलाए दीपावली पे। कितने दिए?
तीन लाख
3 लाख दिए। 5 साल में कितने दिए? 15 लाख दिए। 15 लाख दिए कि नहीं दिए?
क्या बात है,
तो 15 लाख दिए कि नहीं दिए? तो दिए।
भाई वाह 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 वाह, ये तो rajkumar badal जी की बात थी। बादल से आइए सीधे चांद पर चलते हैं। कहती हूँ कहीं उदय भानु हंस जी कहते हैं कि जिंदगी प्रेम के सिवा क्या है, जिंदगी प्रेम के सिवा क्या है, मैंने अभी उनसे कहा क्या है, चांद होता है एक ही नभ में, चांद होता है एक ही नभ में, देखिए तो ये दूसरा क्या है। एक बार जोरदार तालियां हो। आगरा की धरती से manju dixit जी हमारे बीच, स्वागत है।
मैं आइए एक ऐसे विचित्र प्राणी की बात आपके समक्ष करना चाहती हूँ, सीधे सीधे जुड़ने की कोशिश करती हूँ।
विचित्र प्राणी
एक ऐसा विचित्र प्राणी जैसे कि किसी की मानसिक आरोग्यशाला से निकाल कर और उसको कहीं भरी भीड़ में, रैली में खड़ा कर दिया जाए कुछ बोलने के लिए, तो पता नहीं कहीं यहाँ आवाज़ यहाँ से निकलती है या यहाँ से निकलती है, यहाँ से निकलती है, पता ही नहीं चलता है। तो इसलिए ऐसे विचित्र प्राणी के लिए मैं आपके बीच में आप लोगों की ओर से कुछ समर्पित करने की कोशिश करती हूँ।
जी, स्वागत है, स्वागत है दी।
सुनेगा। एक अज्ञानी ऐसा है जो नहीं किसी के काबिल है, एक अज्ञानी ऐसा है जो नहीं किसी के काबिल है, भरी रैलियों में जा जा कर करता बहुत ही फाउल है।
हम्म हम्म वाह,
कभी चांद और 370, कभी चांद और 370 धारा पर चैलेंज करे, इटली की रानी का बेटा राजनीति में आउल है, इटली की रानी का बेटा राजनीति में आउल है।
अच्छा
और आपका साथ चाहते हैं, सुनेगा।
हम्म
सुन बेटा फाउल राज, सुन बेटा फाउल राज, तेरा कभी न देंगे साथ, अरे रे बाबा ना बाबा। सुन बेटा फाउल राज, तेरा कभी न देंगे साथ, अरे रे बाबा ना बाबा। जो राजनीति के हुल्लड़ हैं, जो राजनीति के हुल्लड़ हैं, विश्व भरे पुराने कुल्लड़ हैं, क्यों शेरों से टकराते हैं, गीदड़ भभकी दिखलाते हैं, जब 370 हटवाई, क्यों तुमको रास नहीं आई तुम।
हाँ हाँ।
और अब आगे कहना चाहती हूँ, हम फिर से चांद पे जाएंगे, फिर से परचम लहराएंगे, कट चुके तुम्हारे हाथ, कट चुके तुम्हारे हाथ, अरे रे बाबा ना बाबा, हम देंगे कभी ना साथ, अरे रे बाबा ना बाबा।
वाह, क्या बात है।
जो नमक यहाँ का खाते हैं, जो नमक यहाँ का खाते हैं, पर गीत विदेशी गाते हैं, भाषणों में करते बोर बहुत, जांचों में जमीनी चोर बहुत, सीना जोरी अब बंद करो, बातें सब कोरी बंद करो, एक शेर है जो पुरजोर बहुत, उससे मिलकर अनुबंध करो।
हम्म। क्या बात है, अच्छा है। हाँ।
एक शेर है जो पुरजोर बहुत, उससे मिलकर अनुबंध करो, ये हाथ भी हुआ नाथ, ये हाथ भी हुआ नाथ, काटे न कटेगी रात, तेरा कभी न देंगे साथ, अरे रे बाबा ना बाबा, सुन बेटा राहुल राज। उसके बाद मैं आपकी बात पे जाती हूँ कि एक अभी तो वही फाउल राज चल रहा था, ऐसा एक और फाउल राज है जो बिना बात के ये हिंदू राष्ट्र था न कभी रहेगा, तो उसके लिए मैं पढ़ती हूँ।
वाह खूब, वाह।
उस, उस बाबा का नाम है ओवैसी, मैं उसके लिए पढ़ने की कोशिश करती हूँ।
ओवैसी ने,
सुनेगा, ये भारत देश हमारा है, ये भारत देश हमारा है, हिंदुत्व हमारा नारा है, ज्यादा मत बोलो ओवैसी, कर देंगे तेरी ऐसी तैसी, वीरत्व हमारा नारा है, वीरत्व हमारा नारा है, वीरत्व हमारा जागेगा, वीरत्व हमारा जागेगा, तू देश छोड़कर भागेगा, क्यों करते हो तुम अली अली, रहते हैं यहाँ बजरंग बली।
वाह। <laughs> अच्छा है। हाँ। क्या बात है, क्या बात है भाई, वाह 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 भाई वाह, अच्छा है,
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। क्यों करते हो तुम अली अली, रहते हैं यहाँ बजरंग बली, जो वंदनीय है नाम कहो, सब मिलकर जय श्री राम कहो, जो वंदनीय है नाम कहो, सब मिलकर जय श्री राम कहो, फिर खाना चावल भात, बहुत नॉनवेज खा रहा है, फिर खाना चावल भात, अरे रे बाबा ना बाबा, हम कभी न देंगे साथ, अरे रे बाबा हाँ बाबा।
क्या बात है, हम्म। क्या बात है, वाह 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 वाह।
और आइए एक मैं और पढ़ने की कोशिश करती हूँ। अभी तक तो मैंने इन लोगों को निपटाया है क्योंकि ये फाउल लोग थे। और अभी जो राजनाथ जी ने इमरान खान से कहा था कि यदि आपको सचमुच में आतंकवाद को निपटाना है तो आप हम अप, हमारी अपनी सेना को ले सकते हैं।
हम्म।
तो देखिए इमरान क्या कह रहे हैं, राजनाथ जी से सुनेगा कि इमरान बोला, इमरान बोला सेना मत भेजो राजनाथ, इमरान बोला सेना मत भेजो राजनाथ, हिंद की सेना को कोई झेल नहीं पाएगा,
जी। हाँ।
अच्छा है।
इमरान बोला सेना मत भेजो राजनाथ, हिंद की सेना को कोई झेल नहीं पाएगा। भूखा शेर भेड़ियों के ऊपर जो टूट पड़ा, मार के दहाड़ हम सबको गिराएगा। हम तो भिखारी हुए, हम तो भिखारी हुए, हम तो भिखारी हुए, भोजन नसीब नहीं, आपके वीरों से कौन हमको बचाएगा। हाथ जोड़ विनती है करो ना अनाथ मुझे, मेरे हाथों से ये पाकिस्तान चला जाएगा।
अच्छा, नहीं वाह,
अब देखिए राज, बहुत बहुत धन्यवाद।
क्या बात है।
अब राजनाथ जी जवाब दे रहे हैं, इमरान से कुछ कह रहे हैं कि एक बार नहीं तुझे कई बार माफ किया, एक बार नहीं तुझे कई बार माफ किया, फिर भी तू आदत से बाज नहीं आएगा।
हाँ। आदत से बाज नहीं आएगा, वाह,
तेरी ये आतंकी गतिविधियां बनी रही तो कोई देश तुझको बचाने नहीं आएगा।
नहीं आएगा,
रूस अमेरिका चीन सभी तुझे छोड़ चुके, रूस अमेरिका चीन सभी तुझे छोड़ चुके, अब ये बता दे घर कहाँ पे बसाएगा।
तभी तुझे छोड़ चुके।
मेरी ये तमन्ना है कि भारत के साथ साथ पूरा पाकिस्तान वंदे मातरम गाएगा, पूरा पाकिस्तान वंदे मातरम गाएगा।
क्या बात है,
वंदे वंदे वंदे।
बहुत बढ़िया, बहुत शानदार काव्य पाठ के लिए manju dixit जी ने कहा। इतनी अच्छी अच्छी बातें हो गई हैं कि मुझे नहीं लगता कि मुझे अपनी कोई बात आप तक पहुंचानी चाहिए, लेकिन क्योंकि मैं भी इस अखाड़े में हूं और अपने हथियार के साथ उपस्थित हूं, तो एक दो हथियार मैं भी आपके बीच अपनी कविताओं के चलाना चाहती हूं। एक बार आपकी तालियां मुझे आदेशित करें तो मैं भी कुछ बात आप तक पहुंचाती हूँ। जब पाकिस्तान से इस बात का, इस बात की बात यहाँ तक आई कि हम भी आतंकवाद से निपटना चाहते हैं, तो एक मन की बात मैं अपने रक्षा मंत्री जी तक पहुंचाना चाहती हूँ। सुनिएगा कि लहू बहाता मानवता का कातिल है, लहू बहाता मानवता का कातिल है, आतंकवाद ही उसकी अंतिम मंजिल है, आतंकवाद ही उसकी अंतिम मंजिल है। आप भी उसको क्या समझाने निकले हो, आप भी उसको क्या समझाने निकले हो, सांप जहर से मुक्ति पाले मुश्किल है, सांप जहर से मुक्ति पाले मुश्किल है, सांप जहर से मुक्ति पाले मुश्किल है। और देश में जो हालात चल रहे हैं, स्वर्गीय ओम प्रकाश आदित्य जी की शैली में मैं एक बात कहना चाहती हूँ, सुनिएगा कि शेर से कह रहे कुछ पशु के, ये सिंहासन बंदर का है, आपकी तालियां आवा आती रहे। कि शेर से कह रहे कुछ पशु के, ये सिंहासन बंदर का है। शेर से कह रहे कुछ पशु के, ये सिंहासन बंदर का है। गिद्ध बाहर से हंस बन रहे हैं, गिद्ध बाहर से हंस बन रहे हैं, पर मामला तो अंदर का है। शेर से कह रहे कुछ पशु के, ये सिंहासन बंदर का है। होठों पर भरमाने वाले कुछ झूठे अफसाने हैं। शिल्प देखें कि होठों पर भरमाने वाले कुछ झूठे अफसाने हैं। आंखें टक्के एक हाथ में जाल एक में दाने हैं। बाद हार के जो बस्ते में रखकर भूल गए थे वे, नई जंग में भी रागा के मुद्दे वही पुराने हैं। बात जनवरी की कर रहे हैं, बात जनवरी की कर रहे हैं, मुकदमा दिसंबर का है। गिद्ध बाहर से हंस बन रहे हैं, पर मामला तो अंदर का है। गिद्ध बाहर से हंस बन रहे हैं, पर मामला तो अंदर का है। और दीपक जी ने एक बात कही थी, उसी बात को बढ़ाती हूँ कि देश के दिल पर जो लगता है उन छालों से भरता है। देश के दिल पर जो लगता है उन छालों से भरता है। ये जनता के हक का है बस उन मालों से भरता है। ये जनता के हक का है जो उन मालों से भरता है। 370 की बातों से ये कैसे भर पाएगा, 370 की बातों से ये कैसे भर पाएगा। कांग्रेस का पेट तो केवल घोटालों से भरता है। कि कांग्रेस का पेट तो केवल घोटालों से भरता है। शाहजादों के कुनबे में कोई निशाना कलंदर का है। गिद्ध बाहर से हंस बन रहे हैं, पर मामला तो अंदर का है। गिद्ध बाहर से हंस बन रहे हैं, पर मामला तो अंदर का है। इस धरती पर ये जन्नत की जो दिलकश तस्वीर है, कि इस धरती पर ये जन्नत की जो दिलकश तस्वीर है। हिंद हमारा रांझे जैसा है ये उसकी हीर है। हिंद हमारा रांझे जैसा है ये उसकी हीर है। अब केसर की क्यारी से बारूदी गंध न आएगी, अब केसर की क्यारी से बारूदी गंध न आएगी। इसे गौर से देखो अब ये भारत का kashmir है। कि इसे गौर से देखो अब ये भारत का kashmir है। ताल पोखर कुएं का नहीं है, ताल पोखर कुएं का नहीं है, ये पानी समंदर का है। गिद्ध बाहर से हंस बन रहे हैं, पर मामला तो अंदर का है। शेर से कह रहे कुछ पशु के, ये सिंहासन बंदर का है। बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद। धारा 370 हटना जैसे किसी बीमार व्यक्ति का मेजर ऑपरेशन होना था, धारा 370 हटना जैसे किसी बीमार व्यक्ति का मेजर ऑपरेशन होना था, जिन क्यारियों में दहशतगर्दी का जिन क्यारियों में दहशतगर्दी का बीज बोया जाता था वहां दोबारा केसर बोना था। हमारे प्रधानमंत्री जी और गृह मंत्री जी ने ये कर दिखाया है। जम्मू के नागरिकों को भी उन्नति का अधिकार है, ये विश्व को बताया है। आज के लोगों को बहुत शिकायत है, तब कहती हूँ कि आज के आज वहाँ हालात सामान्य हो रहे हैं, स्कूल, नेट, फोन सब उस धरती के कलंक धो रहे हैं। जो जीत विश्वास की जीत है, उस एहसास की जीत है जो मतदान करते हुए पूरे देश ने जिया था। इसी के लिए तो इतनी बड़ी जीत का तोहफा जनता ने आपको दिया था। वहीं वहीं दूसरी ओर मोहन भागवत के शाश्वत बयान पर, वहीं दूसरी ओर मोहन भागवत के शाश्वत बयान पर ओवैसी ने फिर वैसी वैसी बातें की जैसी जैसी वो करते हैं, फूटे हुए गुब्बारे में जैसे हवा भरते हैं। उन्होंने कहा कि हिंदू राष्ट्र न था न रहेगा। अब एक कुंठित व्यक्ति, अब एक कुंठित अपूछा नेता चर्चा, अब एक कुंठित अपूछा नेता चर्चा में रहने के लिए आखिर कुछ तो करेगा। आइए आइए आनंद लेते हैं कवियों की चटपटी बातों का। इस्तेमाल कीजिए तालियां बजाने के लिए अपने दोनों हाथों का। एक बार जोरदार तालियां हो। मैं आवाज देती हूँ deepak pareek जी को।
Zee News के सभी दर्शकों को एक बार पुनः deepak pareek का नमस्कार। और ओवैसी जी को ज़्यादा गंभीरता से लेने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है।
स्वागत है। ओवैसी। हम्म हम्म
और क्यों नहीं है, मैं उसी धुन में कहता हूँ जिस धुन में आपने कहा।
अच्छा जी, स्वागत है।
हाँ, बेर स्वर पे मत जाना, एक तरफ कोयल का है और दूसरी तरफ कौवे का है।
<laughs>
कि बार बार बेतुके बोलते बयां सामने आए हैं, जरा 370 के हटने से भी घबराए हैं।
ये धुन थी।
कौवे की धुन में सुनोगे तो ऐसी आवाज आएगी
वाह वाह वाह।
कि बार बार वे तुके बोलते बयां सामने आए हैं, जरा 370 के हटने से भी घबराए हैं।
हाँ, हाँ,
कभी कभी तो लगता है गुस्से से लाल पीले हैं, और कभी कभी लगता है इनके सभी स्क्रू ढीले हैं।
पीले हैं। वाह।
कहीं भांग वांग खा गयो हाय, कहीं भांग वांग खा गयो हाय, ओवैसी पगला गयो रे, भांग वांग खा गयो हाय।
हैं? बहुत बढ़िया भाई, वाह।
मजनू जैसी हालत हो गई लगता है हद कर दी है, मजनू जैसी हालत कर दी लगता है हद कर दी है।
हाँ,
सत्ता की कुर्सी से इसका इश्क बड़ा बेदर्दी है।
ओ।
बात बात पर चीख चीख कर नौ नौ हाथ उछलता है, गड्ढों वाली सड़क पे पट्ठा आंख मूंद कर चलता है।
हम्म
गड्ढों वाली तालियां उठे आपकी।
अच्छा है, अच्छा है, बहुत बढ़िया। हाँ।
गड्ढों वाली सड़क पे पट्टा आंख मूंद कर चलता है, किसी भैंस से टकरा गयो है ओ वैसी पगला गयो रे भैंस।
<laughs> अच्छा है भाई, वाह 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 वाह,
और अंतिम बंद निवेदन करता हूं
स्वागत है।
कि सर्जिकल स्ट्राइक पर भी बालाकोट पर भी बोले। दूस, दूसरी ही पंक्ति में तालियां चाहिए इस बार कि सर्जिकल स्ट्राइक पर भी बालाकोट पर भी बोले, बदबू ही बदबू फैली है जब जब भी ये मुंह खोले।
हम्म हम्म। <laughs>
लेकिन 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 नहीं विपक्षी दल का कोई दांव अभी तक खाया है।
लेकिन हाँ, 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 आएंगी आएंगी,
फिर से तालियां आएगी आपकी कि नहीं विपक्षी दल का कोई दांव अभी तक खाया है, हर मौके पर मोदी जी ने चौका गजब लगाया है।
लगाया है, वाह,
ऊंचो ऊंचो बल्लो हिला दियो हाय, ऊंचो बल्लो हिला दियो हाय, ओ वैसी पगला गयो जी, ऊंचो बल्लो हिला दियो हाय।
हाँ, हिला दियो हाय, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, क्या बात है,
बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत शानदार। आइए बहुत छोटी सी पारी खेलने के लिए मैं आवाज़ देती हूँ कि आज़ादी के चलते चलते ऐसी ठोकर खाई थी।
हाँ।
मैं एक बात कह देती हूँ और जो सच्चाई है वो वो चार पंक्तियों से मैं आपको आवाज़ देती हूँ, सुनिएगा कि आज़ादी के चलते चलते ऐसी ठोकर खाई थी, हमने इसकी मूरत जैसे टुकड़े टुकड़े पाई थी। जिन्ना ने इस्लाम के खातिर पाकिस्तान लिया था और जिन्ना ने इस्लाम के खातिर पाकिस्तान लिया था और तब हिंदू के हिस्से में ये भारत माता आई थी, कि तब हिंदू के हिस्से में ये भारत माता आई थी। इन्हीं चार पंक्तियों के साथ मैं सौरभ जी को आवाज़ देती हूँ, वो अपनी बात कहें।
ये विषय बड़ा गंभीर है कि ये कहा जाए किसी एक जिम्मेदार नेता के माध्यम से कि हमारा राष्ट्र हिंदू राष्ट्र नहीं था।
हम्म,
एक बार इतिहास उठा करके पढ़ लेते आपको मालूम चल जाता कि जानकारी क्या है। मैं जनता का क्रोध अपने शब्दों में व्यक्त करना चाहता हूं और अपनी बात करना चाहता हूं, सुनिएगा।
स्वागत है, स्वागत,
हमें है गर्व हिंदू हैं, ये हिंदू ही कहेगा सुन।
वाह।
कि हमें है गर्व हिंदू हैं, ये हिंदू ही कहेगा सुन। रगों में रक्त हिंदू है तो हिंदू ही बहेगा सुन। कि रगों में रक्त हिंदू है तो हिंदू ही बहेगा सुन।
वाह,
है भारत बुद्ध शिव महावीर का इतिहास पढ़ लेना।
है भारत, वाह,
कि है भारत बुद्ध शिव महावीर का इतिहास पढ़ लेना। ये हिंदू था, ये हिंदू है, ये हिंदू ही रहेगा सुन। ये हिंदू था, ये हिंदू है, ये हिंदू ही रहेगा सुन।
क्या बात है,
और चार पंक्तियां देता हूं, सही लगे तब आप लोग समर्थन देना। निवेदन करता हूं कि न हो विश्वास तो भारत का तुम इतिहास पढ़ लेना।
वाह,
बात सच्ची लगे और ये लगे कि ये होनी चाहिए, तब पूरा हिंदुस्तान मेरे सामने बैठा, उनके सामने कहने की हिम्मत करता हूं कि ना हो विश्वास तो भारत का तुम इतिहास पढ़ लेना, है ईसा और मोहम्मद पूर्व पत्थर पे ये गढ़ लेना, कि है ईसा और मोहम्मद पूर्व पत्थर पे ये गढ़ लेना।
पढ़ लेना, वाह। हम्म
किसी को दर्द उठता है हमारी संस्कृति से तो, कि किसी को दर्द उठता है हमारी संस्कृति से तो, ट्रेन चलती है पाकिस्तान की उसमें ही चढ़ लेना, कि ट्रेन चलती है पाकिस्तान की।
हम्म क्या बात है,
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत।
बहुत बढ़िया बात कही है। आइए rajkumar badal जी से जानते हैं कि वो इस बात पर क्या कहते हैं और आपकी तालियां ऐसी ही बजती रहें, उन तक भी पहुंचे।
दोस्तों एक बार फिर पुनः आपका स्वागत, मैं आपका हृदय से स्वागत करता हूं।
स्वागत है।
और मैं इस बात पर कहूं उससे पहले यार मैं बहुत दुखी हूं।
अच्छा।
पहले दौर में मेरे तमाम साथियों ने मेरे आदर्श नेता को इतना छील दिया, मेरी रोने की इच्छा हो रही है।
<laughs> अच्छा,
भाई देखो, जो नेता इतने बड़े खानदान से आता है आज़ादी के बाद, जिस खानदान का बरसों तक इस देश की सरकारों में हाथ रहा हो, विकास में जिन्होंने बहुत बड़ा दिया योगदान, अब अगले को बोलना नहीं आता तो उसका तुम क्या कर लोगे यार।
सही बात है।
भाई नेता तो है, मैं उनके साथ हूँ।
स्वागत है, मैं सुन रही हूँ।
अनामिका जी सुनना, किसी स्टंप पर सीधा थ्रो मारकर स्टंप उठाना जरूरी नहीं है, स्पिन भी डाली जा सकती है।
क्या बात है,
जो लेग स्टंप पे टप्पा खाए और ऑफ को उड़ा दे।
वाह।
मैं उस पाले में जाके बात करता हूं, बात सही करूंगा, बात सही करूंगा, बात समझ में आ जाए तो मैं आपकी तालियां देखना चाहता हूं।
हम्म सब सुनना चाहते हैं। स्वागत है, स्वागत है।
पंक्तियां सुन लीजिए। राहुल जी ने दो तीन चीजों को बहुत अच्छी तरह से उठाया।
हम्म
370 से क्या होता है, चांद पे जाने से क्या होता है, इससे लोगों का पेट नहीं भरता।
हम्म
बहुत अच्छी बात। चार पंक्तियां मैं उनकी तरफ से ही उनके पास खड़ा होके कहूंगा, उन्हीं को ही, लेकिन पास रहूंगा तो गेर नहीं लगूंगा।
हम्म सही बात है, उन्हीं की तरफ से बोले।
सुनिएगा, 370 को हटाना बड़ी बात नहीं, चांद पे जाना भी कोई बड़ी बात नहीं है।
हाँ,
370 को हटाना बड़ी बात नहीं, चांद पे जाना भी कोई बड़ी बात नहीं है।
चांद पर
यूएनओ में पाकिस्तान औंधे मुंह गिर गया, आपके लिए तो ये भी बड़ी बात नहीं है।
नहीं है।
बंद सुनिएगा कि देश में है लोकतंत्र, पार्टी में राजतंत्र।
हम्म
देश में है लोकतंत्र, पार्टी में राजतंत्र, कुछ भी बयान दे दो बड़ी बात नहीं है। राजा बाबू आपका तो धर्म है विरोध करना, जनता का खाली पेट बड़ी बात नहीं है।
क्या बात है भाई, वाह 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 वाह, बहुत खूब, शानदार बात।
मैं प्रणाम करना चाहता हूँ, मैं प्रणाम करना चाहता हूँ, मैं प्रणाम करना चाहता हूँ। समय का अभाव, मेरा एक एक छंद और सुन लीजिएगा आप इसी मिजाज में।
स्वागत है, स्वागत। हाँ।
राफेल का मुद्दा उन्होंने बड़े जोरों से उड़ाया और इतनी स्पीड से उड़ाया कि जितनी स्पीड से तो शायद राफेल भी नहीं चलता होगा।
हम्म <laughs> अच्छा,
मैंने राहुल जी को ये बात कहने की कोशिश की कि भारत गांव का देश है, गांव के लोग बहुत सीधे होते हैं, आप ये अंतरिक्ष के मुद्दे लाते हो, लोगों के ऊपर से निकल जाते हैं, आप जमीनी मुद्दे लाइए।
अच्छा। हाँ, हाँ, अच्छा, जमीनी मुद्दे लाइए।
मैं चार पंक्तियों में अपनी बात कहना चाहता हूं, सुन लीजिएगा और मजे लीजिएगा आप।
हाँ, स्वागत है।
Zee News जैसे बड़े चैनल पर खड़ा हूं, बड़ा कवि नहीं हूं, पर बात यदि मैंने बड़ी कह दी हो तो मैं आप सबकी तालियां चाहता हूं।
अरे वाह, नहीं आप बड़े कवि हैं, प्लीज, बहुत बढ़िया, वाह,
सुनिएगा, तर्कों के साथ आता हूं क्योंकि मैं खुद गांव से आता हूं। सुन लीजिएगा आप।
स्वागत है।
ज्यादातर लोग हैं किसान खाली पेट वाले,
अरे है, वाह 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 वाह, अच्छी पंक्तियां हैं, वाह।
ज्यादातर लोग हैं किसान खाली पेट वाले, डील को न जानते न जानते राफेल को।
खाली पेट वाले, हम्म
ज्यादातर लोग हैं किसान खाली पेट वाले, डील को न जानते न जानते राफेल को।
हम्म,
फेल फेल कर आप बोलते राफेल पर, जनता ने पास किया आप हुए फेल हो।
वाह,
जनता ने पास किया आप हुए फेल हो। दमदार वक्ता से विपक्ष होता मजबूत, दमदार वक्ता से विपक्ष होता मजबूत, ताकि सत्ताधारियों की नाक में नकेल हो।
अच्छा है, वाह,
दमदार वक्ता से विपक्ष होता मजबूत, ताकि सत्ताधारियों की नाक में नकेल हो।
मजबूत, वाह,
इधर दुरंतो राजधानी जैसी गाड़ियां हैं, आप आप बोलते हो छुक छुक वाली रेल हो।
अच्छा है, सही बात,
इधर दुरंतो राजधानी जैसी गाड़ियां हैं, आप बोलते हो छुक छुक वाली रेल है। बहुत बहुत प्रणाम, बहुत बहुत धन्यवाद।
क्या बात है, बहुत बढ़िया। वो तो हम दिल वाले थे जो हमने इतना मान रखा, वो तो हम दिल वाले थे जो हमने इतना मान रखा, मानवता का हमने अपने हृदय में स्थान रखा, हिल मिल कर हम साथ सभी के मुल्क में अंबर रहे सदा, हिल मिल कर हम साथ सभी के मुल्क में अंबर रहे सदा, जाति धर्म से ऊपर हमने अपना हिंदुस्तान रखा, जाति धर्म से ऊपर हमने अपना हिंदुस्तान रखा। आइए जानते हैं आगरा से आई आदरणीय manju dixit जी हमारे बीच क्या बात कहती हैं, इसके लिए एक बार जोरदार तालियां आपकी पहुंचे। मंजू जी
आप लोगों को अच्छी तरीके से मालूम है कि kashmir में पोस्टपेड सेवाएं मोबाइल की बिल्कुल बहाल हो चुके हैं। अब तो पूरा हिंदुस्तान क्या, राहुल गांधी भी, ओवैसी भी पूरे खुल के बात कर सकते हैं, पूरे विश्व में बात कर सकते हैं।
स्वागत है
अब आइए मैं चार पंक्तियां से पढ़ूंगी, समय का अभाव है, सुनेगा।
जी।
सुन ओवैसी, सुन सुन ओवैसी, बात बात पर अगर जहर तू उगलेगा।
हम्म
सुन ओवैसी, बात बात पर जहर अगर तू उगलेगा, तेरी इस मक्कारी पर अब देश नहीं ये पिघलेगा। भारत की तो बात छोड़ बस, तू तो अपनी बात बता, चल डीएनए टेस्ट करा ले, तू भी हिंदू निकलेगा।
हम्म, क्या बात है, वाह भाई, वाह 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 वाह,
हिंदू की बात कर रहा था। बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद। क्योंकि हिंदुस्तान में जो भी, हिंदुस्तान में जो भी रहता है वो हिंदू ही होता है।
सही बात है। अच्छा है। तो हमारे, हमारे कवियों ने बहुत सारी बातें करी, आज मेडिकल की भी कुछ बातें यहाँ पर हो गई हैं। मैं तो केवल इन सब की ओर से यही कहती हूँ कि केसर के संग अब अंबर कचनार उगेगा घाटी में, केसर के संग अब अंबर कचनार उगेगा घाटी में, भीनी खुशबू वाला हर सिंगार उगेगा घाटी में। कह दो नफरत बोकर के बारूद उगाने वालों से, कि कह दो नफरत बोकर के बारूद उगाने वालों से, संगीनों की जगह दिलों में प्यार उगेगा घाटी में, संगीनों की जगह दिलों में प्यार उगेगा घाटी में। तो हमारे बीच एक सेगमेंट ऐसा होता है, जो हमारे बीच बैठे होते हैं वो भी दिल से कवि होते हैं। कई बार मंच पर उनकी प्रस्तुति हमें सुनने को नहीं मिलती, लेकिन वो इतने अच्छे कवि होते हैं कि हम उन्हें प्यार से कहते हैं हम कवि से कम नहीं। आइए शुरू करते हैं हम कवि से कम नहीं। एक बार जोरदार तालियां।
मैं कवि, कवित्री एवं दर्शकों के सम्मान में कविता का श्रृंगार करता हूँ और मैं राजवीर सिंह अकेला तहसील दादरी से हूँ।
जी,
आप सबको नमस्कार करता हूँ।
क्या बात है।
और स्वच्छता मिशन पर दो लाइन कि गंदगी बेवफा हो गई है, कि गंदगी बेवफा हो गई है मानव जीवन के रास्ते, अकेला जख्म बयां करते हैं जीने के वास्ते।
हम्म, ओहो हो, हम्म,
कि जरा सोचो क्यों बीमार हुए हो, जरा सोचो क्यों बीमार हुए हो, क्या भ्रम है जिसमें फंसे हुए हो, जरा सोचो क्यों बीमार हुए हो।
<laughs> हमसे अच्छा पढ़ रही है तो
आंखों में नमी और चेहरे पर गमी है, क्या हाल है क्या दिखा रहे हो, जरा सोचो क्यों बीमार हुए हो, जरा सोचो।
अच्छा है, वाह, क्यों इतना मुस्कुरा रहे हो, वाह, बहुत बढ़िया,
आदरणीय मोदी जी के बारे में आप सबने बड़ी प्रशंसा और पूरा देश इस समय पूरा विश्व उनके यशोगान में लगा हुआ है। मैं कोई कवि तो नहीं हूँ, लेकिन कुछ पंक्तियाँ हैं।
स्वागत,
एक शख्स ने जगा दिया है, एक शख्स ने जगा दिया है सोए हुए अरमानों को, बात यही चुभती है शायद सत्ता के शैतानों को, बात यही चुभती है शायद सत्ता के शैतानों को।
वाह, क्या बात है भाई, वाह,
जब जनमत पर जोर चलाना, जब जनमत पर जोर चलाना देश के कुछ गद्दारों का, विस्फोटों से रोकना चाहते देशभक्ति के पांवों को, देशभक्ति के पांवों।
वाह, बहुत खूब। सुहानी भोर के पर्दे में काली शाम हो जाए, कमाई जिंदगी भर की अगर नीलाम हो जाए, इमारत ख्वाब की एक पल में चकनाचूर होती है, इमारत ख्वाब की पल में ही चकनाचूर होती है, जिसे हम खास समझे वो अचानक आम हो जाए, जिसे हम खास समझे वो अचानक आम हो जाए। तो ये सत्ता के दाव पेच हैं। देश में कब क्या हो जाए, जिंदगी में कब क्या हो जाए, किसी को नहीं पता। कोई खास लगता है लेकिन अचानक से आम भी हो जाता है। आइए इसी इन्हीं मुद्दों के साथ आइए इन्हीं मुद्दों के साथ हम एक दूसरे से जुड़े रहेंगे, मिलते रहेंगे। आप भी मस्त रहिए, व्यस्त रहिए, स्वस्थ रहिए। बहुत बहुत आभार।